दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि बीएड एडमिशन के टाइम आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेगा 2022 में। साथ ही साथ दोस्तों, हम इस वीडियो में पूरा बेसिक से लेकर एडवांस तक दोस्तों बीएड ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानेंगे। इससे पहले दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कीजिए। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहली बात आती है दोस्तों बीएड ऑनलाइन काउंसलिंग फॉर्म की।
तो करते हैं।
बीएड के लिए जब दोस्तों आप एडमिशन के लिए जाओगे तो वहाँ पर दोस्तों आपको पहला डॉक्यूमेंट के रूप में बीएड ऑनलाइन काउंसलिंग फॉर्म लेके जाना होगा। बीएड ऑनलाइन काउंसलिंग फॉर्म कहाँ मिलेगा? जब दोस्तों आपका बीएड का रिजल्ट आता है तो आप काउंसलिंग कराते हैं ऑनलाइन, तो वहाँ पर दोस्तों आपको एक पावती मिलता है। उस पावती को दोस्तों ऑनलाइन काउंसलिंग फॉर्म कहते हैं, तो उसको दोस्तों आपको रखना होगा। साथ ही साथ दोस्तों जब आप काउंसलिंग कराते हो तो वहाँ पर आपको कोई भी एक कॉलेज अलॉट होता है, तो कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है इसको जानने के लिए दोस्तों आपको S C E R T website में जाके अपने आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करना है। वहाँ पर दोस्तों आपको अलॉटमेंट लेटर मिल जाएगा कि कौन से कॉलेज में दोस्तों आपको एडमिशन के लिए जाना है, तो उस लेटर को दोस्तों आप लोग को डाउनलोड कर लेना है, उसके बाद प्रिंट आउट करा लेना है। तीसरा में दोस्तों प्री बीएड रिजल्ट। जब आप बीएड का रिजल्ट दोगे तो आपको सीजी व्यापम की वेबसाइट में जाकर दोस्तों रोल नंबर की सहायता से प्री बीएड का रिजल्ट डाउनलोड करके प्रिंट आउट करा के रख लेना है। चौथा में दोस्तों आपको दसवीं और बारहवीं का मार्कशीट लेके जाना है, वो भी ओरिजिनल। जितने भी चीज़ बता रहा हूँ दोस्तों सभी चीज़ आपको ओरिजिनल लेके जाना है। उसके बाद दोस्तों ग्रेजुएशन का फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर का आपको मार्कशीट लेके जाना है। और यदि आप पीजी कर लिए हो तो पीजी में जितने भी सेमेस्टर होते हैं सभी सेमेस्टर का रिजल्ट आपको लेके जाना है, वो भी ओरिजिनल। उसके बाद दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट, स्थायी प्रमाण पत्र लेके जाना है। याद रखना स्थायी प्रमाण पत्र होना चाहिए दोस्तों, जातीय प्रमाण पत्र, स्थायी जातीय प्रमाण पत्र आपको लेके जाना है ओरिजिनल। और उसके बाद निवास प्रमाण पत्र आपको लेके जाना होगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको टीसी वो ओरिजिनल लेके जाना है। यदि आपके पास करेक्टर सर्टिफिकेट है तो करेक्टर सर्टिफिकेट लेके जाना है दोस्तों। चरित्र प्रमाण पत्र, ये भी ओरिजिनल चरित्र प्रमाण पत्र दोस्तों कॉलेज से आप बनवा सकते हो यदि आपको नहीं मिला है तो। ऐसे जब टीसी लेने जाते हो तो वहाँ पर आपको चरित्र प्रमाण पत्र दिया जाता है। और उसके बाद आपको पासपोर्ट साइज की फ़ोटो लेके जानी है, कम से कम दोस्तों पाँच से छः पासपोर्ट साइज की कलरफुल फ़ोटो रख लेना। और आपको दोस्तों डॉक्यूमेंट के रूप में Aadhaar card, PAN card, voter ID card, driving card, ये चारों में से कोई भी एक दोस्तों ओरिजिनल लेके जाना है। माइग्रेशन सर्टिफिकेट यदि आपके पास है तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपको लेके जाना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने चार डॉक्यूमेंट आपको बताए, यहाँ पर चार डॉक्यूमेंट बताया, टोटल आठ हो गया। और यहाँ पर हमने पांच डॉक्यूमेंट बताए तो आठ पाँच तेरह, ये तेरह डॉक्यूमेंट दोस्तों बीएड एडमिशन के लिए बहुत ही दोस्तों इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। इसके अलावा अदर डॉक्यूमेंट की बात की जाए, ये ऑप्शनल डॉक्यूमेंट है, यदि आपके पास नहीं भी होगा तो चलेगा। इनकम सर्टिफिकेट होगा दोस्तों तो आप इनकम सर्टिफिकेट भी ले जा सकते हैं। इसमें क्या होगा, आपकी फीस में थोड़ी बहुत छूट हो सकती है। और ऐसी भी इनकम सर्टिफिकेट यदि आप बनवाओगे तो आपको स्कॉलरशिप के रूप में काम आएगा।
गैप सर्टिफिकेट उन लोग को लगेगा जो पढ़ाई बीच में छोड़ दिए हैं। और शपथ प्रमाण पत्र भी आप बनवा सकते हैं। बहुत से ऐसे कॉलेज होते हैं जहाँ पे शपथ प्रमाण पत्र की ज़रूरत होती है। शपथ प्रमाण पत्र दोस्तों आप नोटरी पर जाके बनवा सकती हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों बीएड एडमिशन के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं पूरा बेसिक जानकारी आपको प्रोवाइड करा दिया हूँ। अब भी आपके पास कोई भी डाउट होगा कमेंट बॉक्स पर नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं और इस प्रकार की वीडियो के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिए।